Hello everyone, this is Alka Sharma and I welcome you all to your own channel Zigyan. तो भाई आप सबका रिजल्ट आ चुका है, अब आप सब लोग अपनी Counselling की तैयारी कर रहे होंगे, तो उसी में हेल्प करने के लिए हम एक Video बनाने आपके लिए लेकर आए हैं। तो पहले मैं आपको बता दूं कि जो आपकी Counselling होगी वो JoSAA आपकी सारी कंडक्ट कराती है। तो ये JoSAA है क्या, पहले हम इसे समझ लेते हैं थोड़ा सा। तो देखिए JoSAA एक्चुअली अगर इसकी हम फुल फॉर्म देखी जाए तो क्या है, जॉइंट सीट एलोकेशन अथॉरिटी। मतलब जो भी आपको कॉलेजेस ऑप्ट करने हैं, आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा, कौन सा कोर्स मिलेगा, ये सारी चीज़ें JoSAA डिसाइड करेगी। तो आपको पता है कि जो ये लेवल ऑफ एग्जामिनेशन है अंडर, मतलब आप इसमें बीटेक के लिए या बीआर के लिए, इनके लिए इसमें अप्लाई कर सकते हो। एग्जामिनेशन का टाइप आपका इसमें नेशनल होता है, मोड ऑफ एप्लीकेशन जो होगा वो ऑनलाइन होगा। अब इसमें कौन-कौन से इंस्टीट्यूट पार्टिसिपेट करते हैं ये आपको ज़रूर पता रहना चाहिए, क्योंकि इसमें जो पार्टिसिपेंट इंस्टीट्यूट हैं मैं आपको बता देती हूँ, जितनी भी आई आई टीज़ हैं यानी 23 I I Ts, 31 N I Ts, I S T Shibpur, 26 triple I Ts और 33 जी एफ टी आईज वो इसमें पार्ट लेंगी। आफ्टर that इसमें कितने राउंड्स होते हैं तो आपको पता रहना चाहिए कि इसमें 6 राउंड होते हैं। हर राउंड में आपकी, आपको सीट अलॉट होती है, तो वो डिपेंड करता है कि आप उसे लॉक करते हैं क्या करते हैं, उसमें भी हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप देखिए, अगर आपको कोई भी डिटेल या कोई भी चीज़ें चाहिए तो आप इसकी साइट पे जाके देख सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट JoSAA dot nic dot in. अब इसमें सीट्स कितनी हैं, क्योंकि हमने बोला कि ये सारी यहाँ पे पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट हैं, तो इनकी सीट है आपके पास 50,000। ठीक है भाई, अब हम ये देख लेते हैं कि आपने जो एग्ज़ाम मेंस का दे दिया, अब उसमें से फिफ-, जो आपके 2,51,000 बच्चे सिलेक्ट हुए हैं, यानी जिन्होंने JEEMain की परसेंटाइल को मतलब आप कह सकते हैं कि क्वालिफाई किया है, उसमें आप ये देखिए उनका एग्ज़ाम है 26 मई को और अभी उनकी 27 अप्रैल से 7 मई तक फॉर्म फिलिंग की प्रोसेस है। अब आप देखिए कि जो उसका रिजल्ट आएगा वो आएगा 9 जून को। आफ्टर that आपकी Counselling, JoSAA की Counselling प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी, वो होगी आपकी 10 जून को। तो इस डेट का बहुत बहुत ध्यान रखें। अब देखिए मैंने आपसे क्या बोला कि JoSAA इसमें बहुत बड़ा अहम रोल निभाती है। अब आपको जो भी आपकी रैंक आई है उस रैंक में आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा, कौन सी ब्रांच मिलेगी, उसके लिए आपको थोड़ी सी आर एन डी करनी पड़ेगी जब भी ये Counselling स्टार्ट होगी उससे पहले। तो आप एक इसकी हेल्प ले सकते हैं। आप क्या, आपको क्या करना है, आप JoSAA की साइट पर जाएं, वहाँ पे आपको इस तरीके का एक, अ, देखने को मिलेगा। आप उसमें राउंड डालें, क्योंकि 6 राउंड है तो 1 टू 6 में से कोई भी आप डाल सकते हैं। इंस्टीट्यूट टाइप, क्योंकि मैंने बोला 31 एन आई टीज़ हैं, अ, ठीक है, फिर आई आई टीज़ हैं, ट्रिपल आई टीज़ हैं, तो आप उनमें से ऑप्ट कर सकते हैं। आपकी रैंक के अकॉर्डिंग आपको कौन सी मिल सकती है। After that institute name, academic programme, क्योंकि बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं बीटेक में। आफ्टर that category कौन सी है, ओपन है या फिर एस सी एस टी है, जो भी आपकी कैटेगरी है आप वो इसमें फिल कर सकते हैं। आफ्टर that आपको इस तरीके का उसमें देखने को मिलेगा, तो आपको यहाँ से ये पता चल जाएगा, अगर मैं एम एन आई टी जयपुर की बात करूँ, कंप्यूटर साइंस कोर्स की बात करूँ और ओपन कैटेगरी और एच एस मतलब होम कोटा। अगर इसकी मैं आपसे बात करती हूँ तो यहाँ पे आपको पता चलेगा कि जो इसकी ओपनिंग रैंक है वो है 1974 और क्लोजिंग रैंक है 5659। तो आप ये लगा सकते हैं कि जनरल कैटेगरी में अगर आपकी रैंक इसमें लाई करती है तो आपको इस कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है। तो आप इस कॉलेज को अपनी चॉइस फिलिंग में रख सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि आपकी सीआरएल कितनी है। तो हम बात करते हैं इन्हीं सब चीज़ों के बारे में। हम zigyan एक लाइव सेशन ला रहा है डेली आप लोगों के लिए, तो बिल्कुल आप उससे कनेक्ट होना ना भूलें। आज भी रात को 8 बजे आपके लिए सेशन है, आप बिल्कुल कनेक्ट होइए और इसके साथ ट्यून रहिए, क्योंकि आप अपनी रैंक बताएंगे, रैंक प्रिडिक्टर हमारा है वो आपको बताएगा कि कितनी आपकी रैंक में कौन सा कॉलेज आपको मिल सकता है। तो हम आगे बात कर लेते हैं कि भाई JoSAA की प्रोसेस किस तरीके से होती है। क्लियर? अब देखिए, तो सबसे पहले आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया, क्योंकि एक आपको एप्लीकेशन नंबर मिलता है, उसके थ्रू आपने रजिस्ट्रेशन अपना कर दिया। अब आपने कॉलेज की जो मैंने आपको अभी बताया कि चॉइस फिलिंग करनी है, उसके लिए थोड़ी सी आर एन डी आपको करनी पड़ेगी। उसके लिए आप हमारे चैनल zigyan की हेल्प भी ले सकते हैं, क्योंकि डेली जो सेशन हो रहा है उसमें आपको इसमें काफ़ी हेल्प मिल सकती है। आगे देखिए, अब आपको सीट मिल गई कि सीट एलोकेशन हो गया कि भाई ये सीट आपको मिली है। अब इसमें जो 6 राउंड है, मान लो आपको फर्स्ट राउंड में कोई सीट मिली है, आपने उसे रिजर्व कर दिया, तो आगे आपको क्या करना है, रिपोर्टिंग करनी है सेंटर पे जाके। क्लियर? आफ्टर दैट आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना है, करवाना है, पार्टिसिपेट करना है। अगर आपकी उसमें चॉइस आपकी कंप्लीट, आपको लग रहा है कि मैं सेटिस्फाइड हूँ, तो आप अपना एग्जिट कर सकते हैं, यानी फ्रीज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि नहीं नहीं मुझे तो और अच्छा कॉलेज मिल सकता था, मैं और अच्छा डिजर्व करता हूँ, तो उसके लिए आपको पार्टिसिपेट करना होगा सब्सिक्वेंट राउंड्स में, जो 6 राउंड होते हैं। क्लियर? आफ्टर दैट मैं आपको बताऊं कि आपको कंफर्मेशन आपको मिलेगा तो एडमिशन के लिए अलॉटमेंट इंस्टीट्यूट में आपको जाना पड़ेगा। एक अमाउंट होता है वो आपको पे करना होता है, उसको पे करने के बाद ही आपकी सीट को फिलफिल माना जाएगा। तो अभी मैंने आपसे क्या बोला कि भाई इतने सारे बच्चे, सीट्स कितनी सी, इतनी सी, तो आपको पता रहना चाहिए कि कितनी सीट्स हैं। तो मैं आपको बता देती हूँ कि ओपन कैटेगरी में सीट्स हैं आईआईटी में 6689, अगर एनआईटी की बात करें तो सीट्स हैं 9169 और अगर ट्रिपल आईटी की बात करें तो 3082। तो अगर मैं कहूँ कि टोटल ये सीट्स हैं 50,000, तो जो आपकी लड़ाई है वो इन 50,000 सीट्स के लिए ही है। तो इसीलिए आपको कॉलेज का ध्यान, अपने कोर्स का ध्यान, कौन सा आपको ऑप्ट, ऑप्ट करना है, उनके लिए आपको पूरी एक अच्छी लिस्ट बनानी पड़ेगी। क्लियर? अब हम बात करते हैं चॉइस फिलिंग के टाइम आपके पास एक ऑप्शन और आता है कि आपको फ्रीज करना है, फ्लोट करना है या स्लाइड करना है। तो इनका मतलब क्या है भाई, वो समझिए। देखिए, फ्रीज का मतलब है कि आपको मान लो राउंड 2 में एक कॉलेज मिला, आपको वो कॉलेज पसंद आया, उसकी ब्रांच पसंद आई, आपने कहा जी मैं तो खुश हूँ, मेरे को तो यही कॉलेज चाहिए था, आप उसे फ्रीज कर दीजिए। एक अमाउंट जो है सब थर्टी थाउजेंड या फोर्टी थाउजेंड का जो भी अमाउंट का रहता है, डिफरेंट रहता है, जनरल कैटेगरी के लिए अलग रहता है, एस सी एस टी के लिए अलग रहता है। वो अमाउंट आपने पे कर दिया तो आपकी सीट रिजर्व हो गई, यानी फ्रीज कर दिया अब आपने। लेकिन अगर आपका मन किया कि नहीं भाई सीट तो मैं ठीक है, मुझे सही लग रही है, फिर भी मैं इससे और अच्छा डिजर्व करता हूँ किसी और कॉलेज में कोई और कोर्स, तो आप फ्लोट का ऑप्शन चूज कर सकते हैं। क्लियर? लेकिन अगर आपको लगा कि भाई मुझे यहाँ पे प्रोग्राम तो सही नहीं मिला लेकिन इंस्टीट्यूट सही मिला है, तो आप यहाँ पे स्लाइड का ऑप्शन चूज कर सकते हैं। तो आप इन बातों का ध्यान रखिए, समझिए कि ये सब चीज़ें क्या हैं। अब आपके दिमाग में ये भी आ सकता है कि भाई राउंड वन में तो मैंने ये कॉलेज ऑप्ट किया था, मेरे को अपना कॉलेज चेंज करना है। तो मैं आपको बता दूं, आप ऐसे कॉलेज चेंज नहीं कर सकते, मतलब न्यू एडिशन नहीं कर सकते हैं। पुराने ही कॉलेजेस में से आप क्या कर सकते हैं कि जो भी आपके कॉलेज की लिस्ट है तो आप उनका प्रेफरेंस ऑर्डर चेंज कर सकते हैं, लेकिन न्यू एडिशन नहीं कर सकते हैं। तो आपको ये राउंड वन से पहले ही जब आप फिल करोगे तो आपको बहुत बहुत ध्यान रखना पड़ेगा इस चीज़ का। जो आपको दस दिन की विंडो मिलती है उसमें ये काम आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। क्लियर? अब हम बात कर लेते हैं कि भाई ये तो आपका हो गया JoSAA का। अब कुछ बच्चे ऐसे हैं जो रह जाएंगे, जिन्हें JoSAA के सिक्स राउंड के बाद भी कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ, वो क्या करें? या फिर वो उम्मीद कर रहे थे कि नहीं नहीं मुझे सिक्स राउंड के बाद भी अच्छा कॉलेज नहीं मिला है, तो मैं वो ऑप्ट कर सकते हैं CSAB के लिए। CSAB क्या है मैं आपको बता देती हूँ। ये भी आपकी नेशनल एग्जामिनेशन टाइप है, ऑनलाइन मोड होता है। और है क्या ये? सेंट्रल स्टेट एलोकेशन बोर्ड। इसका पर्पज़ क्या है? इसका एक ही पर्पज़ है, जो आपकी एन आई टीज़ में और जो आपकी जी एफ टी आईज़ हैं या फिर ट्रिपल I T हैं, उनमें जो भी सीट्स बच गई हैं, लेफ्ट सीट्स हैं, उन पर एडमिशन। अब उनके एडमिशन के लिए आपको इसके लिए दोबारा से रजिस्ट्रेशन कराना होता है। तो अगर आपने JoSAA के रजिस्टर किया फिर भी आपको कराना पड़ेगा, और अगर आपने नहीं किया है JoSAA में तब भी आप इसमें रजिस्टर करा सकते हैं Counselling में। फिर इसमें भी आपको वेट करना पड़ेगा, जो भी कॉलेज हैं इसमें दो राउंड होते हैं, ये ध्यान रखिए। JoSAA में सिक्स राउंड थे और इसमें टू राउंड्स हैं, ठीक है। Special round one, special round two, उनके बेस पे ही आपको इसमें कैटेगरी वाइज एडमिशन, आप कह सकते हैं कि आपको कॉलेज मिलेगा यहाँ पे। क्लियर? अब हम आगे बात करते हैं कि चलो जी हमारा CSAB का भी हो गया, JoSAA भी हो गया, अब फिर मुझे कुछ नहीं मिला तो अब क्या किया जाए? क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनकी रैंक ज़्यादा है, एक लाख से भी ज़्यादा है, दो लाख, तीन लाख, चार लाख कुछ भी हो सकती है, लेकिन भाई कोर्स तो करना है, बीटेक तो करनी है। उसके लिए आप इन कॉलेजेस में भी जो स्टेट लेवल के कॉलेज हो सकते हैं इनकी Counselling पे नज़र रखें, क्योंकि बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं, जैसे कि मैं आपको बताऊं उत्तर प्रदेश, हरियाणा, उत्तराखंड, उड़ीसा, पंजाब, दिल्ली और आपका चंडीगढ़, इनके भी अलग-अलग Counselling होती है। तो आप बिल्कुल इनकी साइट पर नज़र बना के रखें और हम भी आपके लिए ऑलवेज रेडी हैं।
जैसे ही कोई भी Counselling session ओपन होता है किसी भी स्टेट का या JoSAA का, हम आपको बताने के लिए तुरंत रेडी हैं। तो आप बिल्कुल ध्यान रखें इन सब चीज़ों का। अब आपके दिमाग में एक Question और आ सकता है कि भाई मैं अगर मैंने JoSAA में पार्टिसिपेट नहीं किया तो क्या मैं इसमें पार्टिसिपेट कर सकता हूँ? मैंने इसका आंसर आपको पहले ही दे दिया कि अगर आपने नहीं भी पार्टिसिपेट किया JoSAA में तो भी आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। एक Question और उठता है कि भाई अगर मैं डोमिसाइल मुझे देना ज़रूरी है क्या होम स्टेट कोटा के लिए? तो मैं आपको बता दूं बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। आपको सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ट्वेल्थ बोर्ड आपने जिससे किया है वही बोर्ड में जो भी आपका स्टेट होगा वही आपका होम स्टेट में काउंट होगा। उसी के बेस पे आपको होम स्टेट में जो भी आपकी फिफ्टी परसेंट की जितनी भी हर स्टेट की अलग अलग होती है तो आपको उसके अकॉर्डिंग आपको वहाँ पे Counselling में प्रेफरेंस मिलेगी। ठीक है, तो मुझे लगा, मुझे लगता है कि ये Video आप सबको पसंद आया होगा। Thank you so much और आपके JEE Mains और एडवांस के लिए ऑल द बेस्ट।